यूनित 10 का इसलों नमबर 10.1.2 पढ़ेंगे Explain Simple Harmonic Motion with Simple Pendulum, Ball and Ball Examples तो पहले हम देखते हैं Simple Harmonic Motion Simple Harmonic Motion क्या होता है एक Special Type of Vibratory Motion होता है ये एक Special Type of Vibratory Motion होता है in which the acceleration of the body is directly proportional to the displacement acceleration जो होती है वो directly proportional होती है displacement के and always directed towards the mean position और जो acceleration की direction होती है वो हमेशा क्या होती है mean position की तरफ होती है तो ऐसे किसम की motion को Simple Harmonic Motion कहते हैं तो यहां पे जो mathematically दिखाया गया है A is directly proportional to minus X तो यहां से हमें ये पता चलता है कि A जो acceleration है वो directly proportional होती है X displacement के लेकिन जो direction of displacement होती है और direction of acceleration होती है वो हमेशा आपस में क्या होती है opposite होती है क्योंकि minus sign हमेशा opposition को represent करती है तो अब ये जो simple harmonic motion होती है वो क्या होती है वाइबरेटरी motion in which acceleration of the body is directly proportional to the displacement and the direction of acceleration is always towards the mean position तो ऐसे किसम की motion को simple harmonic motion बोलते है जैसे कि हमारे पास example है तो simple pendulum का अब simple pendulum का motion कैसे simple harmonic होता है यहाँ पे देखें ये हमारे पास में पोजिशन में पोजिशन पे क्या होता है इस पे जब ये initially rest में होता है यहाँ पे देखें ये हमारे पास एक simple pendulum है तो यहां पे हम, यहां पे यह इसकी initial position है, याने mean position, mean position पे इसके दो forces act करते हैं, एक weight वाला force और दूसरा tension वाला force, अब यह जो दोनों forces हैं, वो equivalent deposit होते हैं, तो इसी वज़ा से इसके जो net force होती है mean position पे, यहां पे जो initially net force इसके क्या रहेगी, net force हमारे पास zero रहेगी, जब हम इसको डिस्प्लेस करेंगे इसको ले जाएंगे किसी भी mean position पे एक्स्रीम पोजीशन पे तो यहां पे हमने इसको जब यहां से लेके यहां पे ले गए तो हमने क्या लगाया force लगाया, force लगाया तो इसमे अकसलरेशन प्रोड्यूस हुई तो अब यहां पे देखें जिस direction में हमने force लगा या displacement की direction के रहेगी वही सैम रहेगी अब क्या होगा यह जो displacement है ठीक है तो यहां पे अब क्या करेगा यह जो बॉब है या बाल है पेडलम का यह अपनी mean position की तरफ आना start करेगा क्यों mean position की तरफ आएगा क्योंकि इस पे एक और force लगेगी जिसको हम कहते है restoring force तो यह जो restoring force होती है वो कौन provide कर रहा है restoring force किस वज़ा से लग रही है क्योंकि यहाँ पे देखें आप यहाँ पे जो है object का क्या होता है weight होता है तो यहाँ पे देखें यह W हमने देदिया W is equal to mg के बराबर होता है यह weight वाला force लता है जो downward लगता है लेकि यहाँ पे object यहाँ पे देखें आप यह object force आपजेक्ट पे नीचे लग रहा है लेकिन इसकी motion इस तरफ में है तो ऐसे क्यों यहाँ पे हमारे पस क्या होगा इस weight वाले component इस weight वाले force को हमने component में तोड़ना है एक इस component में तोड़ा जिसको हमने कह दिया mg cos theta और दूसरा इस component में तोड़ने हैं जिसको बोलेंगे हम mg sin theta तो यहाँ पे देखी पास equivalent opposite forces हैं तो इस direction में कोई भी मोशन नहीं आएगी जो मोशन आएगी वो इस direction में आएगी mg sine theta तो अब यहां पे हमने देखा कि f जो restoring force था r से represent कर रहे हैं वो किसके बराबर था mg sine theta के बराबर था तो इस mg sine theta की वज़ा से ही वो object क्या हो इस direction में है force की direction क्या है force की direction यह है तो force की direction देखें यह है तो force इसी direction में लग रहा है तो जैसे यह object यहां पे आएगा तो उसकी speed क्या होती जाएगी force की वज़ा से बढ़ती जाएगी तो यहां पे आके उसकी जो velocity होगी वो क्या रहेगी maximum रहेगी mean position पे सकी velocity याने speed क्या रही वो maximum रही अब जब यह यहां से जाएगा किस तरफ दूसरी extrême position की तरफ जाएगा तो यहां पे देखें force की direction क्या है force की direction फिर भी mean position की तरफ है ठीक है force की direction क्या है फिर भी mean position की क्योंकि restoring force mean position की तरफ ही लगेगा तो इसकी direction यहां पे है और object यहां पे जा रहा है तो अब यहां पे देखें force की direction और velocity की opposite direction है तो इसी वजह से जैसे यह object यहां पे जाना start करेगा तो इसकी speed क्या होती जाएगी कम होती जाएगी और position B पे आके इसकी क्या बनेगी speed 0 बनेगी तो जैसे ही फिर ये वापस मूब करेगा अपनी मीन पोजिशन की तरफ फिर से फोर्स की डारेक्शन गाईगा तो अब क्या होगा तो अब ये होगा कि इसकी स्पीड फिर से जब मीन पोजिशन की तरफ आएगा तो बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी मीन पोजिशन पे कितनी हो जाएगी सुरी यहां पे जीरो नहीं बलके मैक्सिमम होगी ठीके तो स्पीड क्या रहेगी मैक्सिमम रहेगी कहां पे मीन पोजिशन पे और अक्स्रीम पोजिशन पे क्या रहेगी जीरो रहेगी और एक्सलेरेशन यहां पे एक्स्रीम पोजिशन पे maximum रहेगी ठीक है क्योंकि object को जब हमने यहां से लेके यहां पे लेके गए थे तो आपको पता है कि newton second law के मताबिक f is equal to m into acceleration है जतना force हम ज्यादा लगाते जाएंगे उतनी acceleration ज्यादा उसमें produce होती जाएगी तो यहां पे mass तो constant है जतना force ज्यादा लगा दे जाएंगे उतनी acceleration ज्यादा होगी तो acceleration जो है mean position एक्स्रीम पोसिशन पे minimum रहेगी और mean position पे acceleration क्या बनेगी 0 बनेगी तो यहां पे हमारे पास acceleration क्या होगी mean position पे yeah पे acceleration zero होगी ठीक है acceleration यहां पर हमारे पास 0 होगी क्योंकि यहां पर restoring force इसी direction में लगता है और mean position पर जो था हमारे पास force क्या था mean position पर forces हमारे पास 0 थे ठीक है तो initially वो यहां पर 0 थे तो इसी वजह से acceleration भी 0 हो गए और यहां पर हमने क्या देखा कि यह जो इसकी motion है वो B और A के बीच में vibrate करती रहेगी ठीक है तो यह क्या करती रहेगी vibrate करती रहेगी और इसकी जो acceleration की direction है वो क्या direction होगी acceleration और force की direction सेम होती है तो जब force की यह direction थी तो acceleration की direction भी क्या बनेगी यह बनेगी force की यह direction थी तो acceleration की direction यह सेम ही होगी यूटन के से किन ला मताबिक जिस डिरेक्शन में फोर्स लगेगा डिरेक्शन भी एक्सेलरेशन की डिरेक्शन भी वही होगी और यहां पे जब में तो इसको थोड़ा रिपीट करता चलूँ यह इसकी लैंठ थी यह रिजिट सपोर्ट है इसके साथ एक लैंठ है इसकी किसकी स्ट्रिंग की जिसके साथ बाल कनेक्टेड है अब इसमें जो हमारे पास इनिशली फोर्स दो लग रहे थे डवली जी कोल टो एमजी एंड टेंशन वला फोर्स तो इसको हमने डैस्पलेस किया था एक्स्ट्रीम पोजिशन एह पे फोर्स लगा के ठीक है तो यह फिर से रिस्टॉरिंग फोर्स के वज़ज़े से अपनी मीन पोजिशन पे आएगा और मीन पोजिशन पे यहां पर रुकेगा नहीं लेकिन इनर्शा की वज़ज़े वो क क्या करता रहेगा वाइबरेट करता रहेगा दो एक्स्ट्रीम पोजिशन के बीच में और यहां पे देखें एक फिक्स पॉइंट पे यह हमारे पस मीन पोजिशन क्या है एक फिक्स पॉइंट है ठीक है तो इस फिक्स पॉइंट और इसकी यहां पे मोशन देखें यह मोशन क जो path है वो path भी क्या है? same है. तो पहले हमने oscillatory motion में क्या पढ़ा था? oscillatory motion में यही पढ़ा था कि जो इसकी जो position होनी चाहिए किसी भी एक fix point पे वो vibrate करता रहे और उसकी जो path होनी चाहिए वो path भी क्या होनी चाहिए? same होनी चाहिए. तो acceleration है वो directly proportional है displacement के. क्योंकि जितनी हम force ज्यादा लगाएंगे उतना यह object displaced ज्यादा होगा. तो यहां पे हमने यहां पे ऐसे भी लिख सकते हैं कि force is directly proportional तो x displacement जो जितनी में ने force ज्यादा लगानी होगी उतना ही वो ज्यादा displaced होगा. तो यहां पे हम ऐसे भी लगा सकते हैं कि यह जो force होती है हमारे पास क्या थी. जितना ज्यादा force लगाएंगे उतनी extension ज्यादा आगी उतनी ज्यादा extreme position पे जाएगा तो हमें पता है कि force directly proportional acceleration होता है. ठीके तो यहां पे इसको हम क्या लिख सकते हैं? A is directly proportional to x भी लिख सकते हैं. तो acceleration directly proportional होआ. x displacement के. लेकिन यहां पे just में हमने minus sign लगा दी. क्यों minus sign लगा दी? क्योंकि यहां पे देखेंगे हम जो acceleration की direction है. वो towards the mean position है. और displacement की direction क्या है? वो इसके बिल्कुल opposite है. तो इसी opposite sign की की वज़ा से इसको हमने क्या लगा दी? माइनस sign लगा दी. तो यह था हमारे पास simple जो है harmonic motion किसका? simple pendulum का. और यहां पे हमने एक और बात मैंने बताई आपको कि inertia. inertia क्या होता है? inertia एक matter की property होती है. ठीक है? inertia एक matter की property होती है. जो किसी भी object को state तबदील करने नहीं देती. तो रिजिस्ट दी तो रिजिस्ट दी state of a body. मतलब यह एक property होती है matter की जो resist करती है, रोकती है object की state को तबदील करने में. ठीक है? तो यह होती है हमारे पास inertia. उसके बात second example था. simple pendulum हो गया. अब ball and bowl example. ball and bowl example क्या है? यहां पे देखें ball and bowl example. यह एक हमारे पास बाहूल है जिसमें एक बाल पड़ा है. अब जब यह बाल इस position पे है mean position पे यह हमारे पास कौन से किलाएगी mean position. जब यह mean position पे बाल है तो इस पे कौन से forces लग रहे हैं? एक तो weight वाला force लगेगा जो बाल का weight वाला force होता है. और दूसरा यह जो surface होता है ball का यह normal force लगाएगा किसको? बाल को. तो इसका normal force और weight वाला force आपस में क्या हो गए? बराबर हो गए और opposite हो गए तो इस पे net force क्या लगेगी? जीरो लगेगी. mean position पे net force क्या थी? जीरो थी. अब जब यह हम इस ball को force लगा के इसको लेके जाएंगे extreme position A की तरफ ठीके? तो अब क्या होगा? जब extreme position पे लेके जाएंगे तो यहां पे यह वापस ball आना start करेगा. क्यों आना start करेगा? क्योंकि यहां पे restoring force लग रही है. restoring force कौन provide कर रहा है? restoring force यहां पे जो provide कर रहा है वो हमारे पास weight वाला force provide कर रहा है. ठीके? क्योंकि जैसे हमने pendulum में लिया था तो यहां पे हमारे पास जैसी pendulum में restoring force लग रहा था वो provide कर रहा था weight वाला force तो यहां पे भी motion ये object क्या था object जब ball यहां से आया यहां पे आया तो ये motion में था अब inertia क्या क्या कहती है अगर ये object motion में है तो इसको और भी motion में ही रहना चाहिए तो ये आप extreme position भी पे जाएगा अगर rest में होता तो rest में ही रहता क्योंकि inertia क्या चाहती है इनरशा यहीं चाहती है कि object की state तब्दिल ना होनी चाहिए तो यहां पे बाल जब motion में था तो यहां पे वैसे भी इसकी mean position पे speed क्या हो रहती है, maximum रहती है तो जब यहां पे जाएगा तो यह object जब यहां पे पहचेगा mean position पे velocity maximum होती है तो यह इनरशा कहती है कि यह motion में ही लगातार होना चाहिए क्योंकि इनरशा कहती है कि उसकी object की state तब्दिल ना होनी चाहिए अब यह जब उपर जाएगा तो फिर वापस यह restoring forces पे लगेगी और यह position A और B के बीच में A और B position के बीच में क्या करता रहेगा वाइबरेट करता रहेगा किसी भी fix point यह हो गई fix point और इसका जो path रहा वो path भी क्या रहा same रहा same path रहा तो यह oscillatory हो गया oscillatory special type हो गया oscillatory का special type कौन सा है SHM होता है simple harmonic motion simple harmonic motion में देखें यहाँ पे restoring force towards the mean position लग रहा है मतलब acceleration directly proportional X के है क्योंकि यहाँ पे हमने क्या ली displacement X ली तो displacement की direction यह बनी और यहाँ पे force की direction क्या बनी यह बनी जो force की direction होता है वही acceleration की direction होती है तो acceleration और displacement की direction क्या बनी opposite बनी तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि जो ball and bowl वाल एक्जम पहले वो भी किसका है simple harmonic motion का है तो यह हमारे पास क्या था Simple Harmonic Motion SLO No. 10.1.2 जिसमें हमने देखा Simple Harmonic Motion Simple Pendulum और Ball and Ball System